हाँ जी, राम राम सभी को। आज जो हम वीडियो लेके आए हैं वो HSSC D group preference post preference के लिए लेके आए हैं। वैसे इसको आप, आप post preference नहीं बोलेंगे क्योंकि इसमें सिर्फ हमारे पास एक डिपार्टमेंटल PREFERENCE भराई जा रही है, ठीक है। तो क्या इसमें करना है हमें, जैसे ही हमारे पास हम उस लिंक पर ओपन करते हैं जो HSSC ने दिया है, हमारे पास सबसे पहले लॉगिन आईडी मांगने वाला है और वो लॉगिन आईडी क्या रहने वाली है, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर रहने वाला है। जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपने यहाँ पर फिल करना है। जैसे आप रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करते हो, यहाँ पर एक प्रोसीड दिख रहा है हमें नीचे, प्रोसीड करेंगे। जैसे हम लोग प्रोसीड करेंगे, नेक्स्ट हमारे पास जो ओपन होने वाली है ये इंस्ट्रक्शन ओपन होने वाली है। इन इंस्ट्रक्शन को हम लोगों ने ध्यान से पढ़ना है। पढ़ पढ़ते जैसे नीचे हम जाएंगे तो प्रोसीड का ऑप्शन दिखाई देगा। जैसे हम प्रोसीड करेंगे एक और फ्लैश मैसेज आता है जिसमें हमें क्लिक करके नेक्स्ट आगे हमें करना है। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट जो हमारा ओपन होने वाला है वो ये चीज़ ओपन होगी जिसके अंदर हमारे लिए सारी चीज़ शो करने वाला है। क्या क्या चीज़ शो करेगी, यहाँ आपका नाम शो करने वाला है, यहाँ आपका फादर नेम शो करने वाला है, यहाँ मदर नेम शो होगा, यहाँ आपका मोबाइल नंबर होगा और ये आपकी मेल आईडी। और जैसे ही ये देखते हैं हम लोग ये हमारा है, आपने कंफर्म कर देना है, क्लिक की कंफर्म है। तो कंफर्म करने के बाद आपने नेक्स्ट आपका जो ओपन होगा ऐसे आपकी डिटेल और ओपन होने वाली है। देखिए अभी थोड़ी देर पहले आपने यहाँ कंफर्म तक किया था, जैसे कंफर्म करते हो नीचे ये चीज़ ओपन होने वाली है जिसमें हमें पासवर्ड, यानी ये पासवर्ड आपको क्रिएट करना है, नया पासवर्ड। पुराना भी पासवर्ड आपको आपको याद है तो वो भी रख सकते हैं, लेकिन इसमें क्रिएट ही करना पड़ेगा हमें नया पासवर्ड, जिसके अंदर हमारे पास यहाँ लाइन लिखी हुई है कि हमारे पास क्या क्या होना चाहिए। एट कैरेक्टर होने चाहिए और should be alpha numeric, जिसमें मतलब अल्फा न्यूमेरिक का मतलब है अल्फ़ाबेट और नंबर दोनों ही होने चाहिए। पासवर्ड यहाँ कंफर्म पासवर्ड करेंगे और ये जो नीचे हमारे पास है ये यहाँ पर क्वेश्चन, एक क्वेश्चन पूछा जाता है जैसे तरफ से, उसका आंसर यहाँ पे नीचे हम लोगों ने क्लिक करना है। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा give the name of the city you born, तो यहाँ पर अपने सिटी का नाम आप लिख देंगे और यहाँ पर नीचे रजिस्टर नाम का एक बटन आएगा, रजिस्टर। तो आप इस पर जैसे ही क्लिक करने वाले हैं आपके पास ये आप अगला पेज ओपन होगा, ये वाला होगा, जिसमें आपके यहाँ पर आपको आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर दिखाई देगा और उस पर एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को आपने यहाँ पे डालना है और वेरीफाई ओटीपी आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे आप वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करते हैं, नेक्स्ट जो आपका पेज ओपन होने वाला है वो ये ओपन होगा, ठीक है। यानी ये नहीं, इससे पहले आपका लॉगिन आईडी वाला जो सबसे पहले हम लोगों ने ओपन किया था वो वाला ओपन होने वाला है। लॉगिन आईडी यानी हम दोबारा से अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे। यहाँ जो भी थोड़ी देर पहले हमने पासवर्ड क्रिएट किया था वो पासवर्ड हम लोग यहाँ पर डालने वाले हैं।
पासवर्ड डालने के बाद नीचे जो हमारे पास ये जो कैप्चा दिया है वो कैप्चा हम लोग यहाँ पे पुट आउट करने वाले हैं। और ये कैप्चा डालने के बाद नीचे वेरीफाई पासवर्ड, वेरीफाई पासवर्ड पे क्लिक करेंगे। वेरीफाई जैसे पासवर्ड पे क्लिक करने वाले हैं, नेक्स्ट जो आपका पेज ओपन होने वाला है ये चीज़ ओपन होने वाली है, जिसमें आपको यहाँ ऊपर देखिए welcome मतलब आपका नाम होगा, नीचे आपकी रजिस्ट्रेशन नंबर यानी वो लॉगिन आईडी के नाम से शो होगी। यहाँ पे common cadre group D board corporation preference ये हमारे पास निकल के ओपन होके आने वाला है। जैसे हम लोग इस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद जो नेक्स्ट जो हमारा पेज ओपन होने वाला है वो ऐसे पोस्ट PREFERENCE का, यहाँ पर देखिए पोस्ट PREFERENCE से पहले हमारे पास ऊपर हमारी सारी डिटेल यहाँ पर आएगी। ये वाला application number, applicant name, mobile number, registration category, gender and the date of birth open होगी हमारे पास। और नीचे हमारे पास ये पोस्ट PREFERENCE ऐसे दी होगी। जैसे ही मैं मान लो यहाँ पर शहरी विकास पर हम लोग क्लिक करते हैं, जैसे मान लो मैंने यहाँ पर एक क्लिक किया, यहाँ पर लेबर बोर्ड पे किया, तो यहाँ पर सामने एक नंबर लिखा आ जाएगा हमारे पास, एक नंबर। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो सामने मुझे दो नंबर लिखा मिलाएगा। जैसे मैं यहाँ पर करूँगा सामने मेरे पास तीन नंबर लिखा आ जाएगा। तो ऐसे जैसे जैसे आप क्लिक करते जाएंगे आपके सारी PREFERENCE बाइज के बाइज डिपार्टमेंटल PREFERENCE, याद रखना ये डिपार्टमेंटल PREFERENCE है, ना कि हमारी ये, ये पोस्ट PREFERENCE है। पोस्ट PREFERENCE अभी नहीं भराई गई है, नहीं भरा जा रहा, बहुत ही सिंपल पोर्टल है, सिर्फ डिपार्टमेंटल भराई गई है। ठीक है, तो यहाँ देखिए अगर मान लो बाई चांस कोई आपसे गलती हो जाती है तो यहाँ एक बटन दिया गया है रीसेट your PREFERENCE, तो आप अपनी PREFERENCE को दोबारा से रीसेट कर सकते हैं। अगर आपकी सही है तो आपने साइड में देखो सेव एंड प्रोसीड का बटन है, वहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे वो क्लिक करेंगे नेक्स्ट जो आपका पेज ओपन होने वाला है वो ऐसे ओपन होने का, जिसके अंदर आपके सारे प्रेफरेंसेस क्या आ जाएगी, फुल लिप हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास देखिए नीचे अब हमने क्या करना है, ये नीचे ऊपर PREFERENCE भरी हुई है, नीचे हमने क्या करना है, यहाँ पर एंटर your password, यानी जो पासवर्ड हमने क्रिएट किया था वो डालना है। और ओटीपी दोबारा से हमारे मोबाइल नंबर पे आने वाला है, मोबाइल पे भी आएगा प्लस मेल आईडी ऊपर देखा हुआ देख लिखा हुआ है मोबाइल प्लस हमारे पास, हम्म, किस पे आने वाला है, ईमेल आईडी पे, दोनों पे आएगा। दोनों को हमने सेम ही ओटीपी वाला अलग नहीं होगा, सेम ही होगा, तो वहाँ डाल देंगे। जैसे ही उसमें डालेंगे या नीचे बैक या कंफर्म PREFERENCE फॉर्म, तो हम लोग कंफर्म PREFERENCE फॉर्म पे करने वाले हैं क्लिक। जैसे ही कंफर्म पे क्लिक करेंगे हमारे पास ये, अ, मैसेज लिखा हुआ आ जाएगा कि your, uh, confirm common cadre group D and board corporation preference confirm हो गई है। नीचे आपके एक मैसेज लिखा आएगा प्रिंट कॉमन कैडर, प्रिंट करनी है, जो PREFERENCE आपने किया उसका प्रिंट जरूर लेना है, तो उसका प्रिंट आउट हम लोग निकाल लेंगे, प्रिंट या फिर कोई सॉफ्ट कॉपी एक बार रख सकते हैं आप अपने मोबाइल में सेव, लेकिन उसका प्रिंट जरूर लगा के रखना ताकि आगे फ्यूचर में जब भी कोई प्रॉब्लम आए तो ये हमारे काम आ सके। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट तक, तब तक के लिए जी bye bye, tata, take care जी।